हेलो स्टूडेंट्स, आज हम यहाँ पर जैन धर्म के संप्रदायों के बारे में पढ़ेंगे। तो एक बार फिर से आप लोगों का हमारे YouTube channel IndiaOldDays में स्वागत है। तो देखिए, हमने जैन धर्म से संबंधित काफ़ी कुछ पहले वाले वीडियोज़ में पढ़ लिया है। इस वीडियो में हम जैन धर्म के संप्रदायों के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि संप्रदाय होता क्या है, अर्थात संप्रदाय किसे कहते हैं। तो धर्म के लिए धर्म, ठीक है, अर्थात एक ही धर्म की अलग-अलग परंपरा मानने वाले वर्गों को संप्रदाय कहते हैं। तो संप्रदाय अलग-अलग धर्मों में अलग-अलग थे। कोई जैन धर्म में तो ऐसा कोई धर्म नहीं था जिसमें संप्रदाय थे। दुनिया में जितने भी धर्म हुए हैं उन सब में उनके अलग-अलग वर्ग थे, संप्रदाय थे। तो देखिए, जैसे बौद्ध धर्म है, हिंदू धर्म है, जैन धर्म है, इस्लाम धर्म है, इन सभी धर्मों में अलग-अलग वर्ग थे। तो देखिए, जैन संप्रदाय, जैन संप्रदाय है, इसके दो संप्रदाय थे जैन धर्म के, अर्थात जैन धर्म की दो शाखाएं थी। वो कौन-कौन सी थी? दिगंबर संप्रदाय और श्वेतांबर संप्रदाय। अब देखिए, यहाँ पर हम दिगंबर और श्वेतांबर संप्रदाय के बारे में पढ़ने से पहले एक इम्पोर्टेंट बात जान लेते हैं। तो आप लोगों के भी अभी दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा, जिज्ञासा आ रही होगी कि ये दिगंबर और श्वेतांबर संप्रदाय क्यों बने, रीजन क्या था, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग मतलब ये जो ये चीज़ पढ़ लेते हैं, क्योंकि ये कई बार परीक्षा में भी पूछ लेते हैं कि जैन धर्म दो भागों में कब बटा। तो वो है जैन धर्म की प्रथम सभा जो 300 ईसा पूर्व में हुई थी और यह चंद्रगुप्त मौर्य के काल में पाटलिपुत्र में हुई थी और इसके अध्यक्ष स्थूलभद्र थे और इसी समय जैन धर्म है वह दो संप्रदायों में बांटा गया था, ठीक है। तो इसके पीछे एक छोटी सी स्टोरी है, वो बताती हूँ आपको। अवध में अकाल पड़, पड़ गया था 12 वर्ष का। तो कुछ लोग हैं वो भद्रबाहु के समर्थन में दक्षिण में चले जाते हैं और कुछ लोग हैं वो स्थूलभद्र के संगठन में उत्तर भारत में चले जाते हैं। अब क्या, क्या होता है कि जब अकाल ख़त्म होता है तो भद्रबाहु है वो वापस लौट आते हैं और स्थूल बाहु को, स्थूलभद्र को मानने से इनकार कर देते हैं, ठीक है। इसी विवाद को लेकर 300 ईसा पूर्व में प्रथम जैन संगीति का आयोजन होता है और जैन धर्म है वह दो भागों में विभक्त हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर पूछ सकते हैं परीक्षा में कि भाई जैन धर्म है वो दो शाखाओं में कम बटा, और जैन संगीतियों के बारे में भी पूछ सकते हैं जो हमने पहले आपको पढ़ा दिया है, तो पहले वाले वीडियोज़ को देखिएगा। तो चलिए यहाँ चलते हम दिगंबर के बारे में। तो दिगंबर संप्रदाय है, इसके जो नेता हैं वो कौन थे? भद्रबाहु। और भद्रबाहु इनके जो अनुयायी हैं इनको दिगंबर कहा गया है और ये दक्षिणी जैनी भी कहे जाते थे। दिगंबर वर्ग के तीर्थंकर नग्न रहते हैं। इस शाखा के लोग मूलतः अपरिग्रह और त्याग पर आधारित अपनी चरम अवस्था में वस्त्र का त्याग कर वनवास और तपस्या पर बल देते हैं। इस वर्ग के लोग चारों दिशाओं को ही अपने वस्त्र मानते हैं। इतने कठिन कठिन नियमों को सामाजिक व्यक्ति अपनी रोजमर्रा के जीवन में नहीं अपना सकता, अर्थात इनको गृहस्थ व्यक्ति कम से कम अपनाएगा, अर्थात ना के बराबर होगा। दिगंबर जो होते हैं वो साधु सन्यासियों की तरह होते हैं, उनके कोई घर बार नहीं होता। फिर आपका दूसरा संप्रदाय है वो है श्वेतांबर, जिसको तेरापंथी संप्रदाय भी कहा जाता है। और श्वेतांबर संप्रदाय है, इनके जो नेतृत्व करता है वो स्थल बाहु है और इनके अनुयायियों को श्वेतांबर कहा गया है। इस वर्ग के लोग सफ़ेद कपड़े पहनते हैं तथा मुँह पर कपड़ा बांध के रखते हैं और सूर्यास्त होने से पहले ही खाना खा लेते हैं, अर्थात ये गृहस्थ जो लोग हैं वो इजीली ही इसको अपना लेते हैं श्वेतांबर संप्रदाय को। तो ये तो हुआ आपका दिगंबर और संप्रदाय, दिगंबर और श्वेतांबर संप्रदाय की डेफिनेशन भाई क्या था ये। अब अपन पढ़ते हैं यहाँ पर श्वेतांबर तथा दिगंबर संप्रदाय में मतभेद, मतलब क्या क्या था। कभी-कभी परीक्षा में पूछ लेते हैं श्वेतांबर और दिगंबर में अंतर, तो वो अपन यहाँ पे पढ़ेंगे। दिगंबर में मोक्ष के लिए नग्नावस्था जरूरी है, लेकिन श्वेतांबर वर्ग में ऐसा कुछ नहीं है। चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी ने कहा वस्त्र धारण मत करो, जबकि तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ ने कहा कि वस्त्र धारण करो। दिगंबर संप्रदाय में सर्वज्ञ भगवान केवल ज्ञानी हो जाने पर ही कैवल्य प्राप्त कर पाता है, अर्थात दिगंबर संप्रदाय के लोग बोलते हैं कि भाई पूरा संपूर्ण ज्ञान प्राप्त होने के बाद जो ज्ञानी व्यक्ति है उसी को ही कैवल्य प्राप्त होता है। दिगंबर संप्रदाय में स्त्री मुक्ति का निषेध करते हैं, अर्थात स्त्रियों को निर्वाण प्राप्त नहीं होता, उनको कैवल्य प्राप्त नहीं होता, जबकि श्वेतांबर वर्ग में स्त्री मुक्ति को स्वीकारा गया है, अर्थात उनको भी कैवल्य प्राप्त हो होता है। दिगंबर में तीर्थंकर मल्लिनाथ को पुरुष बताया गया, जबकि श्वेतांबर में मल्लिनाथ को मल्ली कुमारी के रूप में स्वीकार किया गया, अर्थात श्वेतांबर वाले बोलते हैं कि मल्लिनाथ जी वो एक स्त्री थे। श्वेतांबर संप्रदाय के लोग महावीर स्वामी को विवाहित मानते हैं, जबकि दिगंबर वाले अविवाहित मानते हैं। श्वेतांबर वाले मानते हैं कि जब व्यक्ति को कैवल्य की प्राप्ति हो जाती है उसके बाद भी भोजन की जरूरत पड़ती है, जबकि दिगंबर का कहना है कि कैवल्य प्राप्त के बाद भोजन की आवश्यकता नहीं होती।
ठीक है, तो अपन ने श्वेतांबर और दिगंबर के बारे में अंतर पढ़ लिया है। अब अपन पढ़ेंगे यहाँ पर श्वेतांबर संप्रदाय के उप संप्रदाय। ठीक है, तो श्वेतांबर संप्रदाय के उप संप्रदाय क्या क्या थे? पुजेरा या मंदिर मार्गी संप्रदाय, थेरावादी संप्रदाय और लोका संप्रदाय। तो पुजेरा और मंदिर मार्गी संप्रदाय है, इसके जो इसको मानने वाले जो लोग हैं वो जैन तीर्थंकरों की पूजा करते थे और मंदिरों को भी सजाते थे। थेरावादी संप्रदाय वाले, अब क्या है कि ये थेरावादी संप्रदाय के जो लोग हैं वो तेरह विशेष बातों का पालन करते हैं और इस संप्रदाय की स्थापना स्थानक नामक साधु द्वारा 1760 ईस्वी में की गई। लोका संप्रदाय, यह संप्रदाय मूर्ति पूजा का विरोध करता है। अगला आता है दिगंबर संप्रदाय के उप संप्रदाय। तो कभी-कभी परीक्षा में पूछ लेते हैं इन दोनों संप्रदायों के उप संप्रदाय, है ना, तो आपको थोड़ा सा ढंग से इसको याद कर लेना है। संप्रदाय कौन कौन से संप्रदाय, जैसे श्वेतांबर का उप संप्रदाय कौन सा है, दिगंबर का उप संप्रदाय कौन सा है, तो ऐसे आपको थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। यहाँ पे वीसपंथी संप्रदाय, वीसपंथी संप्रदाय के लोग तीर्थंकरों के अलावा क्षेत्रपाल व भैरूनाथ जी की पूजा भी करते हैं। ठीक है, फिर आता है थेरापंथी संप्रदाय। तो थेरापंथी संप्रदाय के लोग केवल तीर्थंकरों की ही पूजा करते हैं। फिर आता है आपका तारणपंथी संप्रदाय। तो तारणपंथी संप्रदाय है, इस, इसकी स्थापना हमें तारण नामक स्वामी ने, तारण स्वामी नामक व्यक्ति ने की थी। तो आज, आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।